भरतपुर में गायत्री परिवार की और नवचेतना जागरण कायक्रम के तहत 108 कुंडिय गायत्री यग्य का आयोजन हुआ इस दोरान मंगल कलश यात्रा का तकनीकी शिक्षा एवो मायुरवेद राजमंत्री डॉक्टर सुभाष गर्ग ने हरी जंडी दिखा कर रवाना किया इस मंगल कलश यात्रा में इस एकड़ों की संख्या में महलाएं पीत वस्त्र धारण कर सिर्फ पर कलश लेकर शहर के मुख्य मारगों में होकर निकली कीला इस्तित गायत्री शक्ति पीट में आयोजित कारिक्रम में डॉक्टर गर्ग ने वेद माता की पूजार्चना की और 108 कुंडियों महायग स्थल पर पहुँचकर आयोजित कारिक्रम में बोलते हुए कहा कि यग एक एसा कारे है जिसके माध्यम से बुराईयों वो पाप कि वे भरतपुर के विकास में सहभागी बने ताकि विकास को और अधिक गती मिल सके इस अवसर पर गायत्री परिवार के राजिस्थान जोन प्रभारी ओम प्रकाश अगरवाल गायत्री शक्ति पीट के मुख्य ट्रस्टी देवेंदर चामण कॉंग्रेस की शहर अध्यक् दीन दयाल जाटव, डॉक्टर सुशील पारासर, सुरेश पारासर, अभिशेक्तिवारी सहित गायत्री परिवार के सदस्ट्रिवा कारिकर काम होजूर थे सतीश सारस्वत की रिपोर्ट सब्सक्राइब के साथ बड़त होए हम आगे परहे हैं आप सब जालते हैं कि हमारे वानियुक्पंति अशुक रलाव जी ने एक शांदार ऐसे खेल जगत में एक ऐसा अब पूरे देश पर आजिस्तान का नाम ले जाता है और खेल के सब्सक्राइब सब्सक्राइब करता है अने वाले एक टेट साथ में देखेंगे जब यहां का स्पोर्ट सिस्कूल तयार हो जाएगा खेल स्टेलियम तयार हो जाएगा